मोदी सरकार अब वृद्धों, दिव्यांगों और विद्भवा को देने वाली है बड़ी खुशक बड़ी आंच गुना हो जाएगी पेशन 2019 के लोग सभाचुनाव से पहले केंदर की मोदी सरकार ने देश के विद्धों, दिव्यांगों और विद्भा महलाओं को बड़ा तोहफा दिने की तैयारी की है सूत्रों के अनुसार, केंद्र सरकार विद्धों, दिव्यांगों और विद्भा महलाओं की पैशन को पांच गुना करने की तयाही कर रही है ऐसा माना जा रहा है कि 2019 के लोग सभा चुनाव से पहले केंद्र की मोदी सरकार वोटरों को लुभाने का कोई भी तरीका नहीं छोड़ रही है यह फैसला भी इस कड़ी का एक हिस्सा माना जा रहा है 15 जनवरी को होने वाली सामाजिक सहायता कारेकरम की बैठक में इस पर फैसला भी लिया जा सकता है यह बैठक केंद्रिय मंत्री राम अकरपाल यादव की अध्यक्ष्टा में होगी 3 करोड लोगों को हुगा फायता एक सरकारी आकणों के अनुसार इस समय देश में करीब 3 करोड लोगों को पैशन दी जाती है इसमें करीब 2.4 करोड बुजुर्ग, 6 लाख विद्वाएं और 10 लाख दिव्यांग शामिल है अलग-अलग राज्यों में इनकों प्रतिमाह 200 रुपे से लेकर 500 रुपे तक पैशन दी जाती है अब सरकार की योजना इन सभी को कम से कम 1000 रुपे की पैशन देने की योजना है इसके लिए ग्रामीन विकास पंत्राले ने सामाजिक आर्थिक जन्गरणा के आधार पर 48,000 करोड रुपे की योजना का प्रस्ताव पेश किया है एक अप्रेल से दी जाएगी बढ़ी हुई पैशन केंद्र सरकार ने आने वाली 15 जन्वरी को होने वाली बैठक के लिए सदस सिराजियों, स्वयन सेवी संस्थाओं समेत सभी हिस्सेदारों को बुलाया है इसमें सभी हिस्सेदारों से पेशन के मद में दी जाने वाली राशी के लिए केंद्र और राज्य का शेर ते करने पर चर्चा की जाएगी ऐसा मानद जा रहा है कि सरकार केंद्र और राज्य का शेर 50-50 फीज दी करने पर सहमती बना सकती है बढ़ी हुई पेशन एक अप्रेल 2019 से दी जाएगी इससे केंद्र पर हर साल करीब 50,000 करोर रुपे का अतरिक्त बोज पड़ेगा अलग-अलग राज्य में अलग-अलग है पेशन अभी तक सभी राज्यों में अलग-अलग पेशन दी जाती है दिल्ली, हर्याना और आंधर प्रदेश में व्रिद्धवस्था पेशन के रूप में 1000-1000 रुपे देते हैं तो वहीं यूपी, बिहार, राजस्थान, महराष्ट, हिमाचल प्रदेश में 300-650 रुपे तक की राशी प्रदान की जाती हैं केंद्र की इस योजना से देश के करीब 30 करोड लोगों को फायदा होगा